सभी बच्चों को मेरा नमस्कार। टॉपिक की हेडिंग पढ़ के कुछ समझ में आ रहा है? ये NCERT exercise 1.4 mathematics का जो कंसेप्ट है उसको बताने हम जा रहे हैं। इस एक्सरसाइज को भी ख़त्म कराएंगे, छोटी सी है, तीन चार क्वेश्चन है इसमें। इसमें लिखा हुआ है revisiting rational number and their decimal expansion, परिमेय संख्याओं एवं उनके दशमलव प्रसारों का पुनर्भ्रमण। पुनर्भ्रमण दोबारा टहलने चल रहे हैं, मतलब रिविज-, रिवि-, एक तो था विजिट करने जाना, नहीं कहीं घूमने जाते हैं विजिट करने, कोई अधिकारी आता तो कहते हैं विजिट करने आए। रिविजिटिंग मतलब दोबारा विजिट करने आए, मतलब हम rational number के बारे में, परिमेय संख्याओं के बारे में पहले से पढ़ चुके हैं, ठीक है, decimal के बारे में पढ़ चुके हैं कि कैसे कैसे decimal होते हैं, है ना, ये नाइन्थ में हमने पढ़ा था। अब उसको रिविजिट करने जा रहे हैं, दोबारा उसके बारे में बात करेंगे, उससे मिलेंगे, नमस्कार करेंगे, साहब मैं आ गया, ठीक, चलिए नमस्कार करते हैं। देखिए कहना ये चाहते हैं कि जैसे मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, मैं आपसे कहूँ कि भाई टू को फाइव से डिवाइड कर दो, तो आप डिवाइड करेंगे तो जीरो पॉइंट फोर आ जाएगा, पूरा का पूरा कट जाएगा ना, पक्का। मैं आपसे कहूँ कि वन बाई ट्वेंटी कर दो, तो वन को ट्वेंटी से डिवाइड करो, क्या तरीका होता है भाई, पॉइंट खिलाओगे, जीरो खिलाओगे, जीरो खिलाओगे, जीरो खिलाओगे, बीस पंचे सौ, जीरो पॉइंट जीरो फाइव हो जाएगा। <clears throat> तो कह ये रहे हैं कि अच्छा, जैसे मैंने कहा टेन को थ्री से डिवाइड कर दो, <clears throat> तो आप कहेंगे three point three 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 tick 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 tick. तो ये कह रहे हैं, क्या आप देख रहे हैं ध्यान से कि भाई ये तो पूरा पूरा कट गया, एक स्टेज बाद आई, एक दो स्टेप बाद, कभी कभी चार स्टेप हो सकते हैं, आ जाए कि भाई पूरा का पूरा नंबर कट गया और रिमाइंडर जो है शेषफल जीरो आ गया, नहीं यही तो होगा ना भाई, बीस पाँच सौ ही आएगा और ये जीरो बचेगा, यही तो रिमाइंडर है, शेषफल है, इसी को शेषफल कहते हैं। तो कहीं कहीं पर तो रिमाइंडर जीरो आ जाता है, इस केस में जीरो नहीं आएगा कभी भी। तो ये क्वेश्चन ये कह रहे हैं कि आप डिवाइड मत करो, ये जो लंबा सा आप डिवाइड, ये तो कोई छोटा सा है, लंबा भी हो सकता है ना, लंबा सा डिवाइड मत करो ना, आप बिना डिवाइड करे बताओ कि ये पूरा का पूरा कट जाएगा या ऐसे चलता रहेगा। तो क्या करेंगे उसके लिए, दो तरीके हमारे पास हैं। एक तो तरीका ये है कि आंसर खोल के रख लेंगे <clears throat> और धीरे से इसे देख लेंगे, हाँ समझ जाएंगे, नहीं है, नहीं सही तरीका। अच्छा, अब आप कहेंगे अच्छा भाई, भाई साहब ये तरीका बताओगे मास्टर होकर के, नहीं हंसी बता रहा हूँ। एग्जाम में क्या करेंगे, चलिए मैं आंसर देख के कर रहा हूँ। एग्जाम में सामने वाले को देख लेंगे, ओए, क्या कर रहे हो, लेकिन सामने वाला हमको देख रहा है तो फिर अपने आप करना पड़ेगा ना, जरा ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले आप क्या करेंगे, ये जो डिनोमिनेटर है ना, इसके फैक्टर कर दो।
डिनोमिनेटर के गुणनखंड कर दो। ध्यान से सुनिएगा, अगर इसके फैक्टर 2 की पावर m इंटू फाइव की पावर n, <clears throat> मतलब ये दो तीन बार आ गया, मतलब फैक्टर ही आ गया two into two into two into five into five, तो इसको क्या लिख सकते हैं, 2 की पावर 3 इंटू फाइव पावर 2। इस फॉर्मेट में अगर फैक्टर आ जाए <clears throat> तो वो नंबर पूरा का पूरा कट जाएगा और ऐसे नंबर को क्या कहते हैं, terminating decimal. इसका नाम आपने पढ़ा है नाइन्थ क्लास में, मैं दोबारा नाम लिखे दे रहा हूँ। ऐसे डेसिमल को कहते हैं terminating decimal, terminating decimal, ठीक है, शांत दशमलव, शांत दशमलव। <clears throat> कब? जब इसके गुणनखंड जो है ना, अब देखो इसके फैक्टर देखो, ये तो एक ही नंबर है ना, इसके फैक्टर 5 है, तो आप कहेंगे इसमें 2 नहीं है, अरे 5 पावर 1 है, 2 पावर 0 है, क्या दिक्कत है। अगर 5 केवल है तब भी चलेगा, 2 पावर 0 होगा, केवल 2 फैक्टर होगा, केवल 2 फैक्टर होगा तो 5 पावर 0 हो जाएगा। मतलब 2 और 5 को छोड़ करके कोई भी नंबर एज फैक्टर नहीं होना चाहिए। अदरवाइज अगर और है तो, अगर मान लिया फैक्टर 3 है, अब ये तो 2 और 5 है नहीं, या 2 और 5 के अलावा भी कोई और फैक्टर है, तो वो नॉन terminating decimal होगा, नॉन terminating decimal, और रिकरिंग भी होगा, मतलब बार बार रिपीट भी करेगा, चाहे एक स्टेप बाद रिपीट करे चाहे 50 स्टेप बाद रिपीट करे, वो रिपीट करेगा। Non terminating and recurring decimal, recurring decimal मतलब अशांत, शांत नहीं होगा कभी, अशांत और आवर्ती दशमलव होगा। <clears throat> इसके बारे में नाइन्थ क्लास में आप पढ़ चुके हैं, आवर्ती दशमलव, ठीक है। तो बस इसी कॉन्सेप्ट पे EXERCISE है कि भाई आप डिवाइड मत करो और डिवाइड किए बिना बताओ इसका डेसिमल कैसा होगा, शांत हो जाएगा थोड़ी देर बाद, पूरा पूरा आंसर निकल आएगा, शेषफल जीरो हो जाएगा रिमाइंडर, या नहीं होगा, ठीक है। तो इसी पर EXERCISE है, तो EXERCISE 1.4 की हम बात करने जा रहे हैं, ठीक है। देखिए ये क्वेश्चन कह रहा है, पहले मैं पढ़ देता हूँ, हिंदी में पहले पढ़ देता हूँ। कह रहा है कि बिना लंबी विभाजन प्रक्रिया किए बताइए कि निम्नलिखित परिमेय संख्याओं को दशमलव प्रसार के शांत या अशांत हैं, मतलब शांत दशमलव है या अशांत दशमलव है, मतलब विदाउट actually performing the long division method, state whether the following rational number is having the terminating decimal expansion or non terminating repeating decimal. Recurring को रिपीटिंग भी कहते हैं। क्या करना होगा, हमने क्या बताया आपको, उन्होंने कहा डिवाइड मत करिए, और डिवाइड किए बिना बताओ इसको देख करके। क्या तरीका हमने बताया, आपने कहा आपने तरीका बताया, आंसर देख लो। अरे भाई वो तरीका तो ऐसे ही हंसी वाला है। क्या हमने तरीका बताया कि रिमाइंडर के आप फैक्टर कर, सॉरी क्या बोल रहा हूँ, डिनोमिनेटर के फैक्टर कर दीजिए, ठीक है। और ये फेयर वर्क होगा, ये फेयर वर्क होगा कि 3115 जो है ना, इसके गुणनखंड करो। अगर इसके फैक्टर केवल 2 और 5 के अलावा कुछ भी नहीं है, केवल 5 हो सकता है, केवल 2 हो सकता है, 2 और 5 हो सकता है, अगर इसके अलावा कोई भी नंबर होगा तो गड़बड़ होगा। पहले कर देते हैं। तो सबसे पहले आपको दिख रहा है ये किससे कटेगा, पहले तो 5 से कटेगा। आप इसमें गलती मत करिएगा, ना काटना है तो उधर भाग करके देख लीजिएगा, डिवाइड करके देख लीजिएगा क्या आएगा। 5 तो जाएगा नहीं, तो पाँच छः का तीस, एक इकतीस, ग्यारह, पाँच <clears throat> दूनी दस, एक ग्यारह, पंद्रह, पाँच तिया, क्या बोल रहा हूँ, पाँच छः का तीस, एक ग्यारह, पाँच दूनी दस, एक पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह। क्या क्वेश्चन गलत नोट कर लिया क्या? 3125 है, सॉरी 3125 है, वही मेरे को कोई गड़बड़ हो रहा है। पाँच छः का तीस, एक, पाँच पचम पच्चीस, <clears throat> फिर पाँच से कटिएगा ये, पाँच कम पाँच, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, फिर पाँच से काटिए, पाँच क्या आएगा, पाँच दूनी दस, पचम पच्चीस, फिर पाँच से काटिए। देखिए टेबल हमको हिंदी में ही याद है क्योंकि बचपन से प्राइमरी में पढ़े हैं। पाँच एकम पाँच, तो यानी कि आप कहेंगे कि यहाँ पर 3125 को क्या लिखा जा सकता है, 3100 यहाँ लिख देते हैं, 3125 को लिखा जा सकता है five into five into five into five into five, पाँच बार हो गया, 5 की पावर 5। और इसको चाहें कि 2 की पावर 0 लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। तो आप क्या कहेंगे, ये फैक्टर कैसा होगा, यानी कि पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा, हो जाएगा तो हो जाएगा। तो आप कहेंगे कैसा होगा, it is terminating, it is terminating, terminating decimal. ये शांत दशमलव है, डेसिमल, यानी ये कैसा दशमलव है, शांत दशमलव है। अच्छा एक चीज और, अगले क्वेश्चन में इन्होंने कहा है, जो सेकंड क्वेश्चन है, यानी पहले क्वेश्चन का भी ये पार्ट है, दूसरा क्वेश्चन भी साथ में चल रहा है। वो कह रहा है कि जो terminating decimal है, जो जिसका डेसिमल पूरा पूरा निकल जाएगा, यानी पूरा पूरा कट जाएगा, उसको आप डिवाइड करके बताओ आएगा क्या। तो अब इसको डिवाइड करो, तो हम सोच रहे हैं क्वेश्चन लिखा ही है तो डिवाइड भी कर लिया जाए साथ ही, ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब इकतीस सौ पच्चीस से तेरह को डिवाइड करते हैं, ठीक है। देखो इसको डिवाइड हमने कर लिया है, पहले से डिवाइड किया है जिसे टाइम वेस्ट ना हो। देखो तेरह को डिवाइड करना था, इकतीस सौ पच्चीस से तेरह छोटी संख्या है। क्या तरीका होता है डिवाइड करने का, भाग करने का? पॉइंट खिलाओगे, एक जीरो खिलाओगे, अभी भी छोटी संख्या है, फिर दो जीरो खिलाओगे, अभी छोटी संख्या है, फिर तीन जीरो खिलाओगे, ठीक है। फिर ये चार बार जाएगा, चार से मल्टीप्लाई इसको करोगे ना, चार पंचे बीस, चार दूनी आठ, दो दस, चार एकम चार एक पाँच, चार तीन बारह, इसको माइनस करोगे तो पाँच सौ आएगा। फिर एक जीरो खिलाओगे तो ये हो जाएगा पाँच हज़ार, पाँच हज़ार को एक बार ले जाओगे तो इकतीस सौ पच्चीस को माइनस करोगे तो अठारह सौ पचहत्तर आएगा। फिर जीरो एक खिलाओगे छः बार जाएगा, तो ये पूरा पूरा क्या आ जाएगा, zero point zero zero four one six, ठीक है। देखिए अब पहले क्वेश्चन को आपने कर लिया, <clears throat> इसमें पहला और दूसरा क्वेश्चन एक साथ चल रहा है। पहला कह रहा है कि बताओ कि भाई टर्मिनेटिंग है कि नहीं है, शांत है कि नहीं है। शांत मतलब पूरा पूरा भाग हो जाएगा, पूरा पूरा डिवाइड हो जाएगा। तो डिवाइड के लिए हमने क्या कहा था कि डिनोमिनेटर के फैक्टर करने हैं। और सेकंड क्वेश्चन में कह रहा है कि जो पहला क्वेश्चन आप निकाले हो ना, वो जो जो भाग हो रहा था ना पूरा पूरा, उसको डिवाइड करके बताओ। तो हमने एक साथ दे ले लेते हैं, क्या दिक्कत है। देखो पहले आप क्या करेंगे, पहले आप फैक्टर ऑफ एट निकालेंगे। फैक्टर ऑफ एट, आठ के गुणनखंड। हिंदी वाले अपना हिंदी देखें और इंग्लिश वाले इंग्लिश देखें, ठीक है, हिंदी वाले इंग्लिश भी देख लें। तो आठ को आप क्या ले सकते हो, दो इंटू दो इंटू दो ले सकते हो, यानी दो की पावर तीन, और पाँच नहीं है तो पाँच पावर जीरो हो गया। तो आपने क्या देखा, फैक्टर क्या आ गए, टू की पावर थ्री इंटू फाइव पावर जीरो। तो हमने कहा अगर फैक्टर टू और फाइव के अलावा कुछ भी नहीं है, केवल टू और फाइव में है, तो कैसा होगा, तो इट इज terminating decimal. ये कैसा होगा, terminating decimal होगा, यानी कि शांत दशमलव होगा, शांत दशमलव होगा, ठीक है। अब कहते हैं अगर शांत है तो इसको बताओ कितना शांत है, इसको डिवाइड करके दिखाओ। तो डिवाइड कर लो, सत्रह को आठ से डिवाइड कर दो, आठ दूनी सोलह, एक आएगा जीरो पॉइंट आठ इक्कम आठ, दो आएगा जीरो, आठ दूनी सोलह, चार आएगा जीरो, आठ पाँच चालीस, कट जाएगा, ठीक है। तो इसको क्या लिखते हैं, टू पॉइंट वन टू फाइव, यही आपसे कह रहे हैं, ठीक है। अब ये ना कहना कि कैसे आया जीरो कहाँ से, आपने समझाया नहीं है, ये आपको मालूम है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए थर्ड पार्ट कह रहा है कि चौंसठ बटे चार सौ पचपन। एक बात ध्यान रखिएगा, क्या ध्यान रखने वाली बात कि ये जो नंबर्स लिखे होने चाहिए ना, ये आपके लोवेस्ट टर्म में होना चाहिए। मतलब जैसे कहीं पर तीन बटे पंद्रह लिखा हुआ है तो ऐसा नंबर नहीं चलेगा। ये अभी तीन से कट रहा है ना, तो एक बटे पाँच के टाइप में होना चाहिए, ध्यान रखिएगा। कोई भी क्वेश्चन मान लेते हैं नीचे तीन फैक्टर आ गया, नीचे तीन फैक्टर आ गया, और आप कहेंगे जब तीन फैक्टर होगा तो पूरा पूरा कटेगा नहीं, क्योंकि फैक्टर क्या होना चाहिए, दो और पाँच केवल। लेकिन भैया वो तीन से ऑलरेडी कट रहा है ना भाई। अगर आप पंद्रह के फैक्टर निकालते तो पंद्रह के फैक्टर तीन और पाँच होते ना, और हमने कहा पाँच और दो के अलावा, फाइव और टू के अलावा कोई भी फैक्टर होगा तो वो कटेगा नहीं। तो आप कहेंगे तो नहीं कटेगा, कट जाएगा, क्योंकि तीन ऑलरेडी ऊपर से काट रहा है। तो अगर कोई नंबर दिया होगा तो पहले उसको लोएस्ट टर्म में कर लेंगे, इसके बाद बात करेंगे, ठीक है। तो आप देखें यहाँ पर फैक्टर क्या है, यहाँ पर फैक्टर फाइव और सेवन भी है, तो आप लिखेंगे it has factor five seven and thirteen, it has factor, factor seven and thirteen also, इसके गुणनखंड सात और तेरह भी हैं। So it is non terminating, ये ख-, ये कभी ख़त्म नहीं होगा, non terminating and recurring decimal, recurring decimal. ज़रा राइटिंग गंदी है, मैनेज कर लीजिएगा, वो थोड़ा सा नंबर ऐसे चलाता है, ठीक है, लेकिन यहाँ इधर से साफ दिख रहा है, उधर से साफ ही होगा। डेसिमल थोड़ा और साफ कर देते हैं, नॉन terminating decimal. मतलब आप क्या कहेंगे, चूंकि इसके गुणनखंड सात और तेरह भी हैं, अतः यह अशांत, अशांत और आवर्ती दशमलव है, आवर्ती दशमलव है, ठीक है, दशमलव। अब वो क्वेश्चन कह रहा है कि भाई ऐसा है कि अगर ये शांत हो जाए तो शांत करिए, अशांत है तो उड़ने दो, दौड़ो जा करके। तो इसको आपको डिवाइड नहीं करना है। हाँ, डिवाइड अगर करोगे तो एक स्टेज बाद नंबर बार बार रिपीट करेंगे, मतलब करेंगे, ठीक है। तो ये आपका पहला क्वेश्चन और दूसरे क्वेश्चन दोनों का थर्ड पार्ट है, क्योंकि दूसरा क्वेश्चन भी साथ साथ चल रहा है। देखिए क्वेश्चन फोर्थ पार्ट क्या रहा है, fifteen upon one thousand six hundred. इसमें ऐसे अप्लाई नहीं करेंगे, अप्लाई तो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन पहले आप देखो ये लोएस्ट टर्म में नहीं है, पाँच से कट जाएगा ये, पहले पाँच से काट दो, पाँच तिया पंद्रह और पाँच तिया पंद्रह, एक सोलह, दस, पाँच दूनी दस, ये तीन सौ बीस, ये नंबर आया है ना, यानी कुल मिला के नंबर आपका क्या है, तीन बटे तीन सौ बीस, पाँच से कट गया ना। तो अब आप तीन सौ बीस के फैक्टर करिए, ठीक है, फैक्टर ऑफ थ्री हंड्रेड ट्वेंटी, फैक्टर ऑफ 320, 320 के गुणनखंड। देखो लैंग्वेज सबकी एक ही है, इसलिए सब में नहीं लिखेंगे हम, है ना। क्या तरीका होता है 320 को करने के लिए? पहले 2 से काटो, <clears throat> दो एक कम दो, तो छाक बारह, एक सौ साठ। फिर 2 से काटो, दो आठ सोलह, जीरो। फिर 2 से काटो 40, फिर 2 से काटो 20, फिर 2 से काटो 10, फिर 2 से काटो 5, फिर 5 से काटो 1। तो यानी कि 320 को क्या लिखा जा सकता है? 1 2 3 4 5 6, 2 की पावर 6 इंटू 5 की पावर 1। अब बताइए इसके फैक्टर 2 और 5 के अलावा कुछ है? नहीं है। तो अगर कुछ नहीं है तो क्या होगा? ये होगा आपका terminating decimal, terminating decimal या शांत दशमलव, शांत दशमलव। अच्छा ध्यान रखिएगा, कुछ टीचर्स वो 3 से नहीं काट, 5 से नहीं काटेंगे, डायरेक्ट कर देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन एक दिक्कत यहाँ पर आएगी, अगर मैं 3/15 कर दूंगा, चलिए आप मत काटिए, हम आपको क्वेश्चन 3/15 दे रहे हैं, मत काटो भाई, यहाँ नहीं काट रहे हो ना आप। कुछ टीचर कहेंगे आप 5 से मत काटिए, ऐसे निकालो, 1600 के फैक्टर निकालो, निकालो 1600 के फैक्टर, एक 5 और आएगा यहाँ पर, जब 1600 कर दोगे ना तो 5 दो बार आएगा ना, और आप कहोगे फैक्टर 2 और 5 चलेगा, लेकिन भैया आप यहाँ भी नहीं काट रहे हैं और यहाँ भी नहीं काट रहे हैं, तो 15 के फैक्टर क्या हैं? 3 और 5, 2 और 5 के अलावा भी एक फैक्टर है, तो क्या ये संख्या कट जाएगी? नियमता नहीं कटनी चाहिए, शांत दशमलव नहीं होगा, लेकिन होगा क्योंकि 3 से ही कटना पहले से तय है। तो ऐसा करिएगा, आप एक नियम बना लो कि सबसे पहले उसको लोएस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना है, ठीक है। अब कन्वर्ट हो गया, अब कन्वर्ट हो गया तो उसको डिवाइड करके देख लो कितना वैल्यू आती है। देखिए हमने इसको डिवाइड कर लिया है समय बचाने के लिए थोड़ा सा। भाई 320 से 3 को डिवाइड करना था ना, अब 3 तो छोटी संख्या है, पॉइंट खिलाया, एक जीरो बढ़ाया, हो गया 30, अभी भी नहीं कटेगा, एक जीरो और बढ़ाया 300, अभी नहीं कटेगा, एक जीरो और बढ़ाया 3000। तो अब 3000 को 320 से डिवाइड किया तो 9 टाइम्स ले गए, 9 से इसको मल्टीप्लाई करते हो, मालूम है आपको नियम, 2880 आया, इसको माइनस किया <clears throat> 120 आया, एक जीरो खिलाया, 3 बार ले गए 960 हुआ, इसको डिवाइड करना आपको आता है, ठीक, डिवाइड में नहीं बता रहा हूँ। इसके लिए आई जीरो पॉइंट जीरो जीरो नौ तीन सात पाँच। अगर आपको डिवाइड में दिक्कत हो तो कमेंट में लिख दीजिएगा कि डिवाइड, अ, हमको नहीं आता है, तो हम एक बार डांटता हुआ वीडियो अपलोड कर देंगे। नहीं मतलब डांटना तो पड़ेगा ना, 10th class का लड़का है कह रहा है, तो डांटता हुआ वीडियो डिवाइड समझाता हुआ अपलोड कर देंगे, ठीक है। तो ये फोर्थ पार्ट हो गया।
देखिए नंबर फिफ्थ पार्ट में है twenty nine upon three forty three. क्या तरीका होता है, थ्री फोर्टी थ्री के आप फैक्टर करेंगे, ठीक है। फैक्टर करने आपको आते हैं, ये सात से कटेगा। देखो पहले आप, अ, चेक कर लेंगे ना, तो दो से नहीं कटेगा, तीन से नहीं कटेगा, तो इसके लिए डिविजिबिलिटी टेस्ट आपको छोटे क्लास में पढ़ाया गया, ठीक है। तो सात से काटेंगे तो सात चौक अट्ठाईस, छः चौंतीस, तिरसठ, नौ सौ तिरसठ, सात से उनचास, सात एकम सात, सात पावर तीन हो गया। अब आपको साफ साफ दिख रहा है इसमें फैक्टर दो और पाँच नहीं है, दो और पाँच नहीं है और उसके अलावा सात भी है, तो इसलिए non terminating and recurring decimal या अशांत और आवर्ती दशमलव ये है, ठीक है। रिकरिंग को रिपीटिंग भी लिखा जाता है, रिकरिंग का मतलब होता है जो बार बार रिकरेंस हो, बार बार आए वो, ठीक है। तो चूंकि अशांत है तो अब उसकी वैल्यू निकाली नहीं जा सकती है, तो ये केवल चेक करके आप यहाँ पर छोड़ देंगे, ठीक है। ये फिफ्थ पार्ट हुआ। देखिए ये है twenty three upon two two power three into five power two. अब आप अगर ध्यान से इसका डिनोमिनेटर देखिए, हर देखिए, तो ये ऑलरेडी फैक्टर फॉर्म में है, तो आप लिखेंगे कि factor of denominator, factors of denominator, हर के गुणनखंड, गुणनखंड क्या दिख रहा है आपको, टू की power three into five power two है। क्या तरीका बताया गया था कि अगर टू और थ्री में ही फैक्टर होंगे, टू और फाइव में ही फैक्टर होंगे, तो ये कैसा decimal होगा, so it is terminating, terminating decimal, यानी ये शांत दशमलव होगा, शांत दशमलव। अब इसको पॉइंट में कैसे लिखें, देखो दो तरीके मैं आपको बता दे रहा हूं। एक तो तरीका है कि दो दूनी चार दूनी आठ और पचम पच्चीस, पच्चीस अट्ठे दो सौ, दो सौ से उसको डिवाइड कर दो, डिवाइड ही कर दो, ठीक रहेगा। तो आप तेईस को आप इसको गुणा करना पड़ेगा ना, ऐसे तो काम चलेगा नहीं। तो क्या आएगा, दो दूनी चार दूनी आठ और पचम पच्चीस, पच्चीस अट्ठे दो सौ, दो सौ से इसको डिवाइड करो। क्या तरीका होता है, ये तो जाएगा नहीं, तो जीरो पॉइंट जीरो खिलाएंगे, एक बार ले जाएंगे तो ये दो सौ आएगा, यहाँ क्या बचेगा, तीन बचेगा, तीस हो जाएगा, एक जीरो और खिला देंगे, फिर एक ही बार जाएगा, फिर दो सौ आएगा, फिर सौ बचेगा, एक जीरो और खिला देंगे, फिर पाँच आएगा, फिर एक हज़ार आएगा, ठीक है। यानी इसको लिख सकते हैं zero point one one five. तो इस प्रकार से ये शांत हो गया बेचारा, बेचारा बड़ा अच्छा था, शांत दशमलव, ठीक है। देखिए सेवेंथ पार्ट में कह रहा था one twenty nine upon two two power two into five power seven into seven power five. पहले फैक्टर्स ऑफ डिनोमिनेटर देखते हैं। फैक्टर्स ऑफ डिनोमिनेटर ये तो ऑलरेडी दिए हुए हैं, हर के गुणनखंड, गुणनखंड ये ऑलरेडी गिवन है, क्या है, टू की power two into five power seven into seven power five. अब बताओ ये टर्मिनेटिंग होगा या नॉन टर्मिनेटिंग होगा? अगर आपसे पूछा जाए कि टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग है, बोले हम तो नहीं बताएंगे, हम तो अभी सुन लेंगे आपकी बात। देखो अभी हमने क्या बताया कि दो और पाँच के अलावा कोई भी, कोई भी, कोई भी फैक्टर नहीं होना चाहिए। हाँ दो और पाँच कितनी बार भी हो सकते हैं। यहाँ सेवन है तो ये हो जाएगा, आप लिखेंगे here, here one factor is seven also. Hindi में लिखेंगे इसका एक गुणनखंड सात भी है, so it is non terminating, non terminating खत्म नहीं होगा, and recurring decimal, recurring decimal यानी कि अशांत होगा और आवर्ती दशमलव होगा, आवर्ती दशमलव। हम जो लिख रहे हैं और हम जो बोल रहे हैं दोनों को एक साथ सुनिएगा। कभी-कभी हम बोल जाते हैं वो चीज़ लिखते नहीं है, राइटिंग थोड़ा गंदी है, ठीक है। जैसे टर्मिनेटिंग है, आप ये देख के लिखोगे क्या लिखा हुआ है तो एन जी लिखा हुआ है, ठीक है, इतना आप जानते हैं, ठीक है। अगर तो ये आपका सेवेंथ पार्ट हो गया। अब देखो ये क्वेश्चन फंसा है छः बटे पंद्रह, सावधान, अगर मैं पंद्रह के फैक्टर करूं तो फाइव इंटू थ्री आएगा और इसमें एक फैक्टर थ्री भी आ गया, तो ये नियमता ये डिवाइड नहीं हो सकता, ठीक है। लेकिन अगर हम इसको डिवाइड कर दें तो पंद्रह चौको साठ पूरा पूरा कट रहा है ये, ठीक है। तो इसका मतलब ये गड़बड़ है। तो हमने क्या कहा था कि जो कॉमन फैक्टर होते हैं उससे आपको कैंसिल करना पड़ेगा। ये तीन से कट रहा है, तीन दूनी छः, तीस पाँच पंद्रह, ये दो बटे पाँच लिखा हुआ है। तो आप साफ साफ दिख रहे हैं कि आपका जो फैक्टर डिनोमिनेटर का है वो क्या है, पाँच ही है ना अकेला। तो फैक्टर ऑफ डिनोमिनेटर क्या है, फैक्टर ऑफ डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर हर का गुणनखंड लिख लेंगे, पाँच है ना, तो यानी कैसा डेसिमल होगा ये, ये terminating decimal होगा, terminating decimal होगा, यानी कि शांत दशमलव होगा, शांत दशमलव। वैल्यू क्या आएगी, जीरो पॉइंट पाँच चौको बीस, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा कि जो भी आपका फ्रैक्शन दिया होगा, जो भी आपका भिन्न दिया होगा, उसको पहले आप लोवेस्ट टर्म में लिख लेंगे, अदरवाइज गड़बड़ है यहाँ पर, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर एट्थ पार्ट हो गया। अब जैसे इसमें है, अब आप कहेंगे फिफ्टी के फैक्टर क्या होंगे, five into five into two, तो कट तो जाएगा ना पूरा पूरा, वो हम ठीक है कट जाएगा, लेकिन अभी इसके पहले वाले पार्ट में तो नहीं कट रहा था, और जबकि वो पूरा पूरा terminating decimal था, तो इसको बोले लोएस्ट टर्म में लिखो, पाँच काट दो, पाँच सत्ते पैंतीस और पाँच दहम पचास, it will be seven upon ten. तो टेन के फैक्टर क्या होंगे, टू इंटू फाइव, क्योंकि इसके फैक्टर केवल 2 और 5 हैं, तो कैसा डेसिमल होगा? ये है आपका terminating decimal, terminating decimal होगा, यानी कि शांत दशमलव होगा ये, शांत दशमलव। और डिवाइड करने का तरीका जाए 0.7 लिख सकते हो। तो ये आपका टेंथ पार्ट हो गया, नाइन्थ पार्ट हो गया, ठीक है। अब जैसे 77 अपॉइंट टू हंड्रेड टेन की बात कर रहे हैं, तो सबसे पहले अगर हम 210 के फैक्टर निकालेंगे तो निकाल भी सकते हैं, लेकिन ये नंबर 7 से कट रहा है, पहले 7 से काट दो, तो सात इक्कम सात, सात इक्कम सात, सात रुके इक्कीस, यानी इलेवन अपॉन थर्टी आएगा। अब 30 के फैक्टर करो, तो 30 के फैक्टर क्या होंगे? पहले 2 से काटोगे 15 आएगा, फिर 3 से काटोगे 5 आएगा, फिर 5 से काटोगे 1 आएगा, यानी 30 को लिख सकते हैं two into three into five. अभी टर्मिनेटिंग है या नॉन टर्मिनेटिंग है अपने आप लिखिएगा। One factor is 3 also, it is non terminating recurring decimal, अशांत और अनावर्ती दशमलव है, ठीक है। तो ये आपका पहला और दूसरा दोनों क्वेश्चन है। पहले क्वेश्चन उन्होंने कहा है कि <clears throat> आप केवल डिवाइड मत करो, चेक करो, और अगले में कहा है कि चेक अगर कर लिया है तो जो टर्मिनेटिंग है उनको दिखाओ, ठीक है। नोट करिए इसको। अब देखिए थर्ड क्वेश्चन बताने के पहले कुछ और बताना पड़ेगा। जैसे अगर हम आपसे कहें कि भाई 5.4273 एक नंबर है, तो क्या ये rational number है, ये परिमेय संख्या है? तो परिमेय संख्या यानी rational number होने की कंडीशन क्या होती है कि इसको पी अपान क्यू के रूप में लिख सकते हैं, पॉइंट नहीं होना चाहिए उसमें। तो हम इस पॉइंट को हटा सकते हैं और एक इसकी जगह पर 1 2 3 4, 1 2 3 4, यानी इसको 5 4 2 7 3 अपान 1000 लिखा जा सकता है, 10,000 लिख सकते हैं ना। ऊपर भी इंटीजर है और नीचे भी इंटीजर है, ऊपर भी पूर्णांक है नीचे भी पूर्णांक है, यानी परिमेय है। अच्छा, दूसरी संख्या ये है कि अगर टेन अपान थ्री है तो three point three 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 three, यानी कहीं अगर रिपीट हो रहा नंबर, चाहे एक नंबर रिपीट हो चाहे दो नंबर रिपीट हो, तो वो भी आपको पी अपान क्यू के फॉर्म में ले सकते हैं। और तीसरा अगर मान लिया one point zero zero one zero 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 one zero one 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 zero zero, ये अगड़म बगड़म तगड़म दिया है तो इसको नहीं लिखा जा सकता, ठीक है। तीन प्रकार के कंसेप्ट हैं, इन्हीं तीन प्रकार के कंसेप्ट से क्वेश्चन नंबर आपका थर्ड बन रहा है। थर्ड क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए। <clears throat> तीन नंबर दिए हैं और उन्होंने कहा बताओ ये rational number है कि नहीं है, इसको पी अपान क्यू के रूप में लिखा जा सकता नहीं लिखा जाता है। क्वेश्चन कह रहा है कि the following real numbers have the decimal expansion as given below. In each of the decide whether the, they are rational or not. If they are rational, write in the form of P upon Q. What you say about the prime factor of Q? इसको P upon Q के फॉर्म में लिखिए।
नहीं, राइट नहीं कहा गया। If they are rational and of the form P upon Q, करना नहीं है, पी अपान क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है, तो क्यू के बारे में आप क्या कह सकते हैं? जरा देखिए हम क्या कह सकते हैं, बाद में कहेंगे, बोला समझिएगा कैसे इस क्वेश्चन को लगाया जाएगा। सबसे पहला, पहला पार्ट लेते हैं, ये थर्ड क्वेश्चन है। ये कह रहा है forty three point one two three four five six seven eight nine, ये पूरा का पूरा डेसिमल खत्म हो रहा है ना, तो यानी कि इस, ये <clears throat> इसको आप पॉइंट को हटा सकते हैं ना, और हटा सकते हैं अपान में नौ जीरो आ जाएंगे, यानी कि it is rational, it is rational, ये रेशनल होगा। क्यों? क्योंकि ये terminating decimal है ना, शांत दशमलव है, और शांत दशमलव को रेशनल में लिखा जा सकता है। बोले ठीक है। अब कहते हैं अगर लिख सकते हो तो अपान में क्यों आएगा भाई, इसको हटाओगे तो क्या नंबर, इसको हटाओगे नीचे वन लिखोगे तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ जीरो आएंगे, यानी कि नंबर क्या बन जाएगा फोर्टी थ्री, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, और नीचे आएगा एक एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। ये P हो गया, ये Q हो गया। अब कहते हैं अगर आप लिख सकते हो तो Q के बारे में आपका क्या कहना है, तो आप लिखेंगे Q has the factor, Q has यानी P, इसको P अपान Q के फॉर्म में लिखा जा सकता है। Q has the factor of the form two की पावर m इंटू फाइव की पावर n, इस फॉर्म में इसके फैक्टर होंगे। करना नहीं आपको, अभी बहुत बड़ी संख्या है, कहाँ से करोगे? उन्होंने कहा ये मत करो, आपको ये बताओ कि Q के फैक्टर के बारे में आप क्या कहना चाहते हैं, तो आप कहेंगे Q के फैक्टर दो की पावर और m फाइव की पावर में ही होंगे और कोई नहीं होगा। क्यों? क्योंकि terminating की यही कंडीशन होती है। ठीक है, तो ये आपका हो गया। अगला पार्ट कह रहे हैं zero point one two zero, one two zero zero, one two zero zero zero, one two zero zero zero, किस प्रकार का नंबर दिख रहा है? एक तो terminating नहीं है और रिकरिंग भी नहीं है, नॉन terminating है, नॉन terminating है, ये अभी खत्म नहीं हो रहा है, ठीक है, एंड नॉन रिकरिंग है, रिकरिंग भी नहीं है, नॉन रिकरिंग है। तो अगर कोई नॉन terminating है यानी अशांत है, अशांत है और अनावर्ती है, अनावर्ती, तो क्या इसको P और Q के फॉर्म में लिख सकते हैं? नहीं लिखा जा सकता है। So it is, so it is irrational, so it is not rational, not rational. इसके पहले बताया जा चुका है, यानी यह अपरिमेय है, अतः यह अपरिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। अब आप कहेंगे P अपान Q के बारे में क्या कहेंगे? अरे जब P अपान Q आएगा ही नहीं तो Q के बारे में कहेंगे क्या? कुछ नहीं कहेंगे, ऐसे ही छोड़ देंगे, ठीक है। देखिए क्वेश्चन फर्स्ट पार्ट दोबारा आ गया, 43.123456789 बार। बार का मतलब क्या होता है? ये नंबर बार बार रिपीट होगा, तो जब रिक-, जब रिपीटिंग होता है तो P अपान Q के फॉर्म में तो लिख सकते हैं, लेकिन Q का फैक्टर कुछ भी हो सकता है। तो इट इज नॉन टर्मिनेटिंग, एक तो नॉन टर्मिनेटिंग है, terminating and non and recurring, recurring decimal, ठीक है, ये नॉन टर्मिनेटिंग है और रिकरिंग decimal है। So it is rational, so it is rational. तो रेशनल का मतलब ये होता है कि ये P अपान Q के फॉर्म में लिखा जा सकता है, यानी आप लिखेंगे यह अशांत और आवर्ती दशमलव है, आवर्ती दशमलव प्रसार है, प्रसार है, अतः यह परिमेय संख्या है, यह परिमेय संख्या है। आप कहते हैं ठीक है, हम मान लेते हैं, तो इसका मतलब इसको P अपान Q के फॉर्म में लिख सकते हो। तो अब Q के फैक्टर के बारे में क्या कहना है? तो हमने कहा था कि इस प्रकार के नंबर में कि Q का फैक्टर 2 की पावर m और 3 की पावर और 5 की पावर n के अलावा भी कोई और नंबर होगा, तो it has factor, so Q has factor, Q has at least one factor, at least one factor other than 2 and 5, other than 2 and 5। तो 2 और 5 के अलावा कम से कम एक दूसरा फैक्टर भी होगा, यानी कि आप लिखेंगे Q का 2 और 5 के अलावा भी एक गुणनखंड होगा, गुणनखंड होगा बोले तो होगा, ठीक है। तो इस ये ना ये Q लिखा हुआ है, ठीक है। देखिए तो इस प्रकार से EXERCISE खत्म हुई और इस प्रकार से नंबर सिस्टम का पूरा खानदान एक्सप्लेन हो चुका है। इसको कर लीजिएगा next in the next video. Thank you.